हलो हम मoggо है जो आज हम डिसकस करें ये हमारे कमर्सियल बिल्डिंग का प्लान है और अर प्लायट्साइज 36 इंटू 55 लि कद अच्वाइब का है रही है सो अप्लाय भणन को ल्कट यह commercial building है, basement plan 36 by 55 है, scale 1 by 800 में हमने इसको draw किया है, तो आप यह देख रहे हैं, यह हमारा basement plan है, और इसी के parallel हमने ground plus 3, G plus 3, मतब 4 floor as it is, हम इसके उपर और बनाएंगे, जो आप यह देख रहे हैं, commercial hall की तरह यूज करेंगे, इसमें, दो toilet का इसमें हमने design किया है, और यह stair हमने design क इसमें, यहां से आप उपर के उजाएंगे, और तो detail में हम इसका basement का discuss करते हैं, देख रहे हैं, आप यह हमारे यहां से एरो down जाने के लिए, जो कि हमने यह पूरा, जो hall हमारा, इसको हमने आए, जो car parking की तरह, हमने design किया है, कि यहां से हम down जाएंगे, जो कि यहां पे car को पार करेंगे, और यहां से आप उपर के ओर जाएंगे, जो कि हम ground floor पे उपर पहुंच जाएंगे, जो ground floor जो हमारा है, इसमें हमने पूरा commercial hall की तरह design किया है, और इसी तरह हमारा plus 3 जो floor है, वो भी हमारी commercial purpose से ही हमने design किया, क्योंकि इसमें आप देखने है, कि केवल column हमारे side में है, और center में कोई column नहीं है, around में column है, बाकी कोई column हमारे नहीं है, तो यह column हमारा 12 बही 18 का है, यह 12 बही 18 का है, यह 12 बही 18 का है, यह 12 बही 12 का है, यह 12 बही 12 का है, तो total जो column हमारे 12 बही 12 के हैं, वो हमारे column है 4 और जो 12 बही 18 के हैं, वो हमारे column है 6, तो total हमारे जो column है, वो दस कालम की उपर हमने इस बिल्लिंग का डिजाइन किया है और कालम वी इंबेस पे ही हमने इसका डिजाइन किया है तो आप देख रहे हैं यहां से जैसे डाॉन जाएंगे तो यह हमने इस डेजाइन किया इस टेर में राइज ग Gil zaw हमारा six inch है और ट्रेड हमारा 12 inch है जो कि है जो एक standard size के recording हमने इसका design किया है तो यह around हमारा plot जो है यहां से यहां तक है बट हमने around जो है यह area space को open छोड़के चारो side around हमारा open area है और बीच में यहां से distant लेके फिर हमने इसका design किया है और column beam base को design किया है तो यह हमारा था basement plan और हमारा जो ground floor plan है यह हमारा ground floor plan है यहां से यहां से ऊपर हम जाएंगे जो कि gate है हमारा और यह around हमने window दे रखी देख रहे हैं आप यह window है जो कि fully ventilation हमें यहां मिलेगा यह भी window है यहां से आप ऊपर क्यों चले जाएंगे और यह दो toilet हमने जो commercial purpose से हमने दो toilet का design किया है अब देख रहे हैं यहां पर भी कोई column नहीं है तो हमारे जो G plus three floor है उसमें कोई भी column नहीं है और इसमें column beam base पे हमने जो है four plus one five floor का design किया है तो यह हमारा एक commercial building का plan है तो हमारा जो चैनल है इंजिनियर आजे टेक है उसमें हमने काफी plan residential and commercial purpose हमने upload किया है तो प्लीज हमारे चैनल में और वीडियो भी ज़रू देखेगा अभी इस वीडियो की जो ए प्लाइन है इसकी और details डाइंग हम upload करेंगे जिसमें कि क्योंकि कोई भी जो प्रोजेक्ट होता है कोई building होती है इसमें काफी ड्राइंग हमें requirement होती है इसमें कि हमें column और वीम के इस टील क्या होंगे वह क्या उनका जो है साइज होगा वह सारा डिटेल हम अभी upload करेंगे तो प्लीज हमारे चैनल में और वीडियो जो upload करेंगे इसी साइज के प्लाइट होंगी प्लाइट का जो इसमें आप जरूर देखिएगा जो कि एक बिल्डिंग का पूरा एक इस्ट्रक्चरल डिजाइन और प्लानिंग और एलिवेशन पूरी ड्राइंग हम उसमें अप्लोड करेंगे तो हमारा जो चैनल है जीनियर एजैटेक है प